तो कहानी की शुरुआत में हम देखते हैं कि सैंजो फैमिली, जो कि काफ़ी नोबल फैमिली मानी जाती है, उनकी लाडली प्रिंसेस मीका की शादी हो चुकी है और रिसेप्शन पर 2000 गेस्ट आए हुए थे। मीका सज धज कर अपने हस्बैंड चोई का इंतज़ार कर रही थी ताकि वो साथ में गेस्ट से मिलने के लिए जाए। मगर मीका के ग्रैंडपा ने चोई को एक मीटिंग पे भेजा था, जहाँ से लौटने में उसे लेट हो रहा था। तभी एक स्टाफ भागते हुए ग्रैंडपा के पास आता है और कहता है कि हमारा एक स्टाफ पागल हो गया है और उसने एक गेस्ट को चाकू की नोक पे ले लिया है। ये सुनकर मीका जल्दी से बाहर जाती है और उस सन के स्टाफ से कहती है कि देखो, ये मेरी गेस्ट है, तुम इन्हें छोड़ दो। अगर तुम्हें किसी को बंदी बनाना है तो मुझे बनाओ, इससे तुम्हें ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि मैं सैंजो फैमिली की एकलौती प्रिंसेस हूँ। ये सुनकर वो स्टाफ मीका को अपने कंट्रोल में लेने के लिए आता है, मगर मीका उसे मारकर गिरा देती है, क्योंकि उसे सेल्फ डिफेंस आती थी। स्टाफ के हाथ से उसकी नाइफ गिर जाती है। वो जैसे उसे उठाने जाता है तो वहाँ चोई की एंट्री होती है। वो उसे तलवार से वहीं ये कहकर रोक देता है कि अगर अपने हाथ सलामत चाहिए तो जरा सा भी हिलना मत। तुम्हें तो पता ही होगा कि सैंजो फैमिली कानून से भी ऊपर है। अगर हमने तुम्हारे साथ कुछ भी किया तो तुम पुलिस में जाकर कंप्लेन भी नहीं कर पाओगे। इसके बाद ग्रैंडपा कहते हैं कि तुमने कंपनी के साथ धोखाधड़ी की थी और गद्दारों के लिए हमारे पास कोई जगह नहीं है, इसलिए उसे उठाकर बाहर फेंक दो। उनकी हुक्म की तामीर होती है। इसके बाद चोई अपनी वाइफ मीका को उठाकर गले से लगा लेता है और पूछता है, डार्लिंग, तुम ठीक तो हो ना? ये देखकर सभी लोग काफ़ी खुश हो जाते हैं कि प्रिंसेस को उसका हस्बैंड कितना ज़्यादा प्यार करता है। इसके बाद स्टोरी पास्ट में शिफ्ट होती है और हमें पता चलता है कि आखिर मीका को इतना प्यार करने वाला हस्बैंड मिला कैसे। तो बात ये थी कि मीका की हाई स्कूलिंग कंप्लीट हो चुकी थी और उसकी फैमिली का कहना था कि रिचुअल के हिसाब से अब उसे शादी करनी होगी, मगर वो अभी 18 साल की ही थी और वो पहले प्यार करना चाहती थी और फिर अपने प्यार से शादी, मगर उसे इतनी आसानी से तो अपना प्यार मिलने से रहा क्योंकि उसकी स्कूलिंग गर्ल्स स्कूल से हुई थी। इसलिए उसने अपना छोटू सा दिमाग दौड़ाया और अपने घर वालों से कहा कि मैं अपने बॉयफ्रेंड चोई से प्यार करती हूँ। उसने चोई से भी सेटिंग कर ली थी कि हमारी शादी बस एक दिखावा होगा, शादी के बाद मैं तुम्हारे साथ कमिटेड नहीं रहूँगी और इसी बीच मैं अपने सच्चे प्यार को ढूंढूँगी, जिसके लिए चोई भी राजी हो गया और मीका और चोई सबके सामने एक हैप्पी कपल होने का दिखावा करने लगे। शादी के बाद मीका और चोई को रहने के लिए एक पर्सनल बंगलो दे दिया जाता है दिन भर जब चोई काम करके रात में घर आता है तो मीका वेलकम और गुड नाइट दोनों साथ में कहकर अपना स्किन केयर करने के लिए जाने लगती है, क्योंकि उसका अच्छा दिखना बेहद ज़रूरी था। तभी तो कोई हैंडसम सा लड़का उसे पसंद करता। अगले दिन चोई ऑफ़िस के लिए निकल जाता है और घर का सारा काम मीका के सर्वेंट करके चले जाते हैं। अब मीका को बोर फील होता है, इसीलिए वो सोशल मीडिया खोलकर देखती है कि उसके फ्रेंड्स तो मस्त अपने कॉलेज लाइफ एंजॉय कर रहे हैं। तभी मीका की फ्रेंड म्योरी उससे कॉल करके अपने कॉलेज के वेलकम पार्टी में इनवाइट करती है। पार्टी का नाम सुनकर मीका खुश हो जाती है कि चलो इसी बहाने कम से कम मुझे नए लोगों से मिलकर अपना अफेयर स्टार्ट करने का मौका तो मिलेगा। नेक्स्ट सीन में मीका म्योरी और उसके नए दोस्तों के साथ एक रेस्टोरेंट में होती है, जहां म्योरी रेड टी शर्ट वाले लड़के को दिखाकर कहती है, उसे देखो, उसने ना मुझे कल प्रपोज किया था, मुझे भी वो पसंद है, मगर अभी मैंने उसे कुछ जवाब नहीं दिया। फिर जब मीका अकेली होती है तो उसे वही रेड टी शर्ट वाला लड़का आकर कहता है कि तुम मुझे बहुत पसंद आई, क्या तुम्हारा कॉन्टैक्ट नंबर मिल सकता है? मीका कहती है, तुमने तो कल मेरी फ्रेंड को प्रपोज किया था। तब वो लड़का कहता है तो क्या हुआ, उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया, इसलिए अब मैं तुम्हें अप्रोच कर रहा हूँ। ये सुनकर मीका को बड़ा अजीब लगता है। वो उसे ज्ञान देने लगती है कि ऐसा नहीं होता, तुम्हें पहले खुद क्लियर होना चाहिए कि तुम किसे पसंद करते हो। ऐसे ही हर किसी को प्रपोज करने वाला तो कैरेक्टरलेस कहलाता है, जिससे वो लड़का कहता है, जाओ यार, तुम तो बहुत बोरिंग लड़की हो, आज के जमाने में सच्चा प्यार ढूंढ रही हो। तभी किम नाम का एक लड़का मीका के पास आता है। वो उसे बहुत ही अच्छे से बात करता है और बात करते हुए मीका को उसके घर छोड़ने के लिए पैदल ही चला जाता है। मीका को लगता है कि किम उसमें इंटरेस्टेड है, मगर उसकी गलतफहमी जल्द ही दूर हो जाती है जब किम मीका को ले जाकर चोई को सौंप देता है और यहाँ मीका को पता चलता है कि चोई ने ही किम को कहा था कि मेरी वाइफ को सही सलामत मेरे पास लेकर आओ, जिससे मीका डिसअपॉइंट हो जाती है क्योंकि उसका तो अफेयर करने का एक मौका हाथ से निकल गया था। तब चोई मीका के सर पे बड़े ही प्यार से हाथ रखते हुए कहता है कि देखो स्वीटहार्ट, कि अगर तुम्हें सच्चे प्यार की तलाश है तो तुम्हें मुझसे प्यार कर लेना चाहिए, क्योंकि मुझसे ज्यादा कोई तुम्हें प्यार नहीं कर सकता। इसके बाद हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है जब मीका लगभग 10 साल की होगी, तब उसे कुछ लोग अगवा कर रहे थे तो चोई ने ही आकर मीका को बचाया था। प्रेजेंट में चोई मीका को वेडिंग रिंग दिलवाने के लिए एक स्टोर में ले जाता है, जहां उसे अपने कॉलेज की सीनियर मयूमी स्टोर मैनेजर के तौर पे मिलती है। चोई उसे पहचान लेता है।
नेक्स्ट सीन में चोई, मीका और मयोमी बैठकर आपस में बातें करते हैं। मयोमी कहती है कि मैंने देखा तुम्हारी शादी का फ़ोटो न्यूज़पेपर में। तभी चोई को एक इम्पोर्टेंट कॉल आ जाता है। वो उसे रिसीव करने के लिए बाहर जाता है। तब तक में मयोमी मीका से पूछती है कि तुम्हें चोई ने शादी के लिए कैसे प्रपोज किया था। अब मीका उसे सच्चाई तो बता नहीं सकती थी, इसलिए वो बहाना वहाना करके एक रोमांटिक से स्टोरी सुनाती है कि चोई ने बड़े से फ्लावर बुके के साथ नी डाउन होकर मुझे प्रपोज किया था। ये सुनकर मयोमी को बड़ा हैरानी होता है। वो कहती है, इसका मतलब है कि तुम सच में चोई के लिए बहुत स्पेशल हो, वरना वो लड़कियों को तो भाव तक नहीं देता। मैंने तो खुद उस पर ट्राई किया था, पर उसने मुझे मुँह तक नहीं लगाया। इसके बाद वहाँ चोई आ जाता है। तब मीको वॉशरूम का बहाना बनाकर वहाँ से उठती है और थोड़ी दूर जाकर इन्हें देखने लगती है। ये सोचकर कि लगता है पास्ट में इन दोनों के बीच कुछ था, पहले तो इनके बीच कुछ नहीं हो पाया, पर शायद अब हो जाए। अगर ऐसा होगा तो मेरा रिश्ता क्लियर हो जाएगा। मयूमी भी मीको को छिपकर देखते हुए देख लेती है, इसलिए वो जानबूझकर चोई के क्लोज जाती है और उसे किस कर लेती है। ये देखकर मीको अपने घर चली आती है और सोचती है कि चोई अब तक घर नहीं आई, तय है कि वो दोनों होटल गए होंगे। मीको को नहीं पता था कि किस के बाद चोई ने कहा था कि तुमने हमेशा की तरह ज़बरदस्ती मुझे किस किया है। फिर जब चोई घर आता है तो वो मीको पे नाराज़ होता है कि तुम मुझे बिना बताए घर कैसे चली आई। तो वो कहती है कि मुझे लगा तुम मयोमी के साथ गुलू गुलू कर रहे होगे। तब चोई कहता है कि देखो, मैं सिर्फ़ तुमसे प्यार करता हूँ और तुम्हारे साथ ही प्यार जताना चाहता हूँ। तो वो कहती है कि मैं चाहती हूँ तुम सिर्फ़ मेरे बॉडीगार्ड की तरह बिहेव करो, जिस पे चोई कहता है कि ठीक है, अगर ऐसा है तो जाओ, ये रिंग वापस कर देना। अगले दिन मीको रिंग वापस करने के लिए स्टोर पे जाती है, जहां फिर से उसकी बात मयूमी से होती है। वो उसे कल के लिए माफ़ी मांगती है और क्लियर कर देती है कि चोई अभी भी मेरे में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है। ये जानने के बाद मीको रिंग वापस नहीं करती। चोई जब उसके फिंगर में वेडिंग रिंग देखता है तो काफ़ी खुश हो जाता है कि अरे, ये तो मुझे अपने हस्बैंड के तौर पे ही देखना चाहती है। तब मीको क्लियर करती है कि सुनो, ऐसा है कि मैं ये रिंग सिर्फ़ पब्लिक में पहनूँगी और जहाँ मुझे लगेगा कि मेरा अफेयर हो सकता है तो मैं इसे उतार दूँगी। अगले दिन किम मीको से मिलता है और उस रात के लिए माफ़ी माँगता है जब उसने मीको को चोई के पास पहुँचा दिया था। वो रियल में भी मीको को पसंद करता था, इसलिए वो मीको का फ्रेंड बनना चाहता था।
मगर मीको के दिल में लड्डू फूटने लगती है कि आज हम फ्रेंड्स बनेंगे, कल गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बनेंगे और फिर हमारे बीच सब कुछ होगा। इसलिए वो किम के साथ फ़िल्म देखने के लिए जाती है। पर फ़िल्म देखने के बाद जैसे ही वो बाहर निकलती है तो मौसम खराब हो रहा था। अचानक तेज बादल गरजती है और चोई आकर अपने कोट से मीका का कान कवर कर लेता है। मीका उसे वहाँ देखकर हैरान हो जाती है। चोई किम से कहता है कि आई होप तुमने मीका के साथ डेट एंजॉय किया होगा। अब मैं अपनी वुमेन का ख्याल खुद रख लूँगा, जिससे मीका चोई से नाराज़ हो जाती है। वो गुस्से में आगे आगे जाते हुए उसे खूब सुनाती है कि तुम मुझे हर जगह फॉलो करते हो क्या, या फिर तुमने कोई जीपीएस डिवाइस सेट कर रखा है जो हर बार तुम्हें मेरी लोकेशन का पता लग जाता है। तब चोई उसका मुँह बंद करवाने के लिए उसे किस करना चाहता है, मगर मीका उसके फेस पे एक झापड़ लगा देती है। तभी बादल गरजता है और मीका चोई से चिपक जाती है। फिर मीका को याद आता है कि मुझे हमेशा से बादल गरजने से डर लगता था। बचपन में भी चोई ऐसे सिचुएशन में मेरा हाथ पकड़ लेता था ताकि मुझे कम डर लगे। मौसम खराब होने की वजह से ही शायद आज भी वो मेरे पास आ गया होगा, इसीलिए मुझे इसे माफ कर देना चाहिए। अगले सीन में मीको ऑफ़िस जाती है जहां सारे एम्प्लॉयज उसे गुड मॉर्निंग विश करते हैं। फिर मीको चोई के टेबल के पास जाकर उसे एक फ़ाइल देती है और हम चोई का एक हाथ फ्रैक्चर देखते हैं। तो आखिर ये सिचुएशन कैसे क्रिएट हुई, इसके लिए हमें दो दिन पहले की स्टोरी जाननी होगी। तो हुआ ये कि मीको को एक मोटरसाइकिल हिट करने वाली थी, उसी को बचाने के चक्कर में चोई का हाथ फ्रैक्चर हो गया था। और इस बात का पता जब ग्रैंडपा को चला तो उन्होंने कहा कि देखो मीको, चोई को बहुत काम होता है, अब वो तुम्हारी वजह से हर्ट हुआ है तो तुम्हें ही पीए बनकर उसकी मदद करनी होगी। इसीलिए अब मीको चोई की पर्सनल असिस्टेंट बनकर काम में उसकी मदद करती है, जिससे वो थक कर चूर हो जाती है और सोचती है कि चोई को इतना काम करना पड़ता है, इसके बाद भी वो मेरे लिए टाइम निकाल लेता है। आगे चोई मीको को कन्फेस करता है कि मैं बचपन से ही तुम्हें पसंद करता हूँ, पर मैंने तुम्हें कभी बताया नहीं। मैं अभी भी अपनी फीलिंग तुम पे थोपना नहीं चाहता, मगर मेरी विश है कि तुम भी मेरे प्यार में पड़ जाओ। इसके बाद मीको चोई से कहती है, तुम तो अब मेरे हस्बैंड बन चुके हो, तुम्हें इतना काम नहीं करना चाहिए, बल्कि मेरे साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करना चाहिए। तब चोई कहता है कि तुम्हें अगवा होने से बचाने के बाद तुम्हारे ग्रैंडपा मुझसे बहुत खुश हुए थे और उन्होंने मुझे ऑर्फनेज से निकालकर अपने अंडर रख लिया और तुम्हारा Bodyguard बना दिया। इसी बीच मैं तुमसे प्यार करने लगा। मुझे पता था कि मैं तुम्हारे लायक नहीं हूँ, इसलिए मैंने जी तोड़।
मेहनत की और आज कंपनी में मेरी अच्छी मुकाम है। इसी वजह से तो ग्रैंडपा ने हमारी शादी को मना भी नहीं किया। अगर मैं कोई निकम्मा आदमी होता तो वो हमारी शादी के लिए कभी नहीं मानते। मैं बैठकर अपना वो मुकाम गंवाना नहीं चाहता, बल्कि और अच्छे से काम कर तुम्हारे लायक बने रहना चाहता हूँ। अब चोई जब मीको के आंखों में देखता है तो उसे अपने हार्डवर्क के लिए प्यार और इज्जत दिखता है, इसलिए वो मीको को किस कर लेता है और वो उसे रोकती भी नहीं है, बल्कि उसे आई लव कह देती है और कहती है कि मैं अच्छे से तुम्हारे प्यार में पढ़ना चाहती हूँ। वैसे भी किसी का पहला प्यार मुकम्मल नहीं होता, इसलिए मैं तुम्हारे साथ प्यार की प्रैक्टिस करना चाहती हूँ ताकि आगे चल के मुझे अफेयर करने में आसानी हो। चोई का तो मूड ही खराब हो जाता है कि मैं इस लड़की को इतना प्यार करता हूँ और ये मुझे सिर्फ ट्रेनिंग पार्टनर की तरह यूज करना चाहती है। पर फिर भी वो सोचता है कि कुछ ना सही तो कुछ होना बेहतर है, इसलिए वो मान जाती है। अगले दिन से मीको चोई को एक अलग नजरिए से देखने लगती है। जब वो ऑफिस जाने के लिए रेडी हो रहा होता है तो वो चुप चुप के शर्माते हुए उसे देखती है। जब वो ऑफिस चला जाता है तो वो उसे बार बार मैसेज करके डिस्टर्ब करती है। फिर वो ऑनलाइन फर्स्ट लव से रिलेटेड कुछ आर्टिकल पढ़ती है, जिससे उसे पता चलता है कि उसे अपने पार्टनर के साथ ज्यादा से ज्यादा वक्त बिताना चाहिए। दिन भर तो चोई ऑफिस में बिजी था, इसलिए वो रात चोई के साथ बिताना चाहती है। चोई जब मीको को अपने रूम में देखता है तो हैरान हो जाता है। ऊपर से मीका कहती है कि मैं आज रात यही तुम्हारे साथ सोऊंगी, जिससे उसे और हैरानी होती है। फिर वो लव आर्टिकल के बारे में चोई को बताती है, मगर चोई को तो अभी भी लैपटॉप पे काम करना था, इसलिए मीका बेड पर से उसे काम करते हुए देखती है। वो मन ही मन सोचती है कि चोई के शोल्डर्स कितने वाइड है, मैंने तो आज से पहले नोटिस ही नहीं किया था। चोई जब तक काम पूरा करता है तब तक उसे निहारते हुए मीका सो चुकी थी। चोई उसे नजदीक से देखने जाता है तो मीका उसका हाथ पकड़ लेती है और नींद में बड़बड़ाती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, तुम्हें मैं कहीं नहीं जाने दूंगी। ये सुनकर चोई उसके सर को सहलाता है तो वो उठकर बैठ जाती है। फिर चोई कहता है थोड़ी देर और नींद में ही रहो और उसे किस कर लेता है। मीका को लगता है कि चोई किस करके उसे आई लव यू कह रहा है, इसलिए वो उसे हग कर लेती है और अगले दिन अपनी फ्रेंड मियोरी को जाकर सारी बात बताती है। तो लेडीज टॉक करके मीका को पता चलता है कि लड़कों के दिमाग में फिजिकल होने की बात हर वक्त चलता रहता है, जिससे मीका को लगता है कि क्या चोई के दिमाग में भी मुझे लेकर ये सारी बातें चलती होगी, क्या वो भी मुझे गंदी नजरों से देखता होगा, पर मैं तो सिर्फ किस और हग तक ही सोचा करती थी। इसके बाद मीको को चोई से शर्म आने लगती है, वो उसके सामने आने से बचने लगती है।
और हर वक्त पूरे कपड़े पहनकर घूमने लगती है। चोई को लगता है कुछ तो गड़बड़ है। एक दिन ऑफ़िस में वो चोई को कॉफ़ी देने जाती है तो गलती से उसका हाथ चोई के हाथ से टच हो जाता है, जिससे घबरा कर वो कॉफ़ी कप ही छोड़ देती है, जो सीधे उसी के पैर पे गिर जाता है। इससे सभी परेशान हो जाते हैं। चोई तुरंत मीका को गोद में उठाकर वॉशरूम ले जाता है और उसके पैर को ठंडे पानी से धोता है, जिससे मीका के दिमाग में कुछ चलता है। रात में वो मिनी ड्रेस पहनकर चोई को अपने क्लोज आने के लिए कहता है। दरअसल वो सारा कुछ करके एक बार में ही हेजिटेशन खत्म करना चाहती है। चोई भी उसे किस कर लेता है और जब वो आगे बढ़ना चाहता है तो नोटिस करता है कि मीका डर रही है, इसलिए वो अपने सर से मीका के सर पे मारता है और कहता है, होश में आ जाओ, जब तुम कंफर्टेबल ही नहीं हो तो मुझे क्लोज आने के लिए क्यों कह रही हो? तब वो कहती है कि मैंने सुना है कि हर लड़के को अपने पार्टनर से यही चाहिए होता है। तो वो कहता है कि हाँ, मैं मर्द हूँ और मेरी कुछ ज़रूरत है, मगर मैं तुम्हारी बाउंड्रीज बिना तुम्हारी मर्ज़ी के ब्रेक नहीं कर सकता। मेरे लिए तुम्हारी खुशी और तुम्हारी मर्ज़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगले दिन मीका और चोई रास्ते में बातें करते हुए किस कर लेते हैं, जिसे हरूका नाम का एक आदमी अपने फोन में क्लिक कर लेता है। ये कौन है, इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा। नेक्स्ट सीन में मीका की नज़र एक बच्चे पे पड़ती है जो कि स्ट्रीट पियानो बजा रहा था, पर उसके पास लोग देखने के लिए नहीं रुक रहे थे। तब वहाँ मीका का कजिन ब्रदर आमाने आता है और वो अच्छे से पियानो बजाकर लोगों की भीड़ इकट्ठा कर देता है। ये देखकर मीका इम्प्रेस हो जाती है। वो अमाने से पूछती है कि तुम विदेश से यहाँ कब आए, तो वो बताता है कि मैं तो हाल फ़िलहाल में ही यहाँ आया हूँ, काफी वक्त हो गया यार तुमसे मिले हुए। इसके बाद मीका अमाने को अपने घर ले आती है जहाँ चोई पहले से था। अमाने कहना शुरू करता है कि मैं जब तक जापान में था तब तक तो तुम दोनों डेट भी नहीं कर रहे थे। तुम्हें याद है मीका, तुम तो मुझसे चोई की कितनी बुराई किया करती थी कि ये बॉडीगार्ड कितना अजीब दिखता है, इसके पास तो दिमाग ही नहीं है, ये हर वक्त मेरे आगे पीछे घूमा करता है। अमाने मुँह के सामने चोई की बुराई किए जा रहा था, जिससे चोई और मीका दोनों को बड़ा अजीब लग रहा था। फिर अचानक से अमाने कहता है कि तुम्हें याद है क्या, मैंने तो एक बार तुम्हें प्रपोज किया था, तुम चोई को छोड़कर मुझसे शादी क्यों नहीं कर लेती, हमारी तो वाइब भी मैच करती है। ये सुनते ही चोई फटाक से मीका को अपनी ओर खींचकर किस कर लेता है और फिर अमाने से कहता है कि अब तो तुम्हें समझ आ गया होगा कि हम दोनों साथ में खुश हैं, तो तुम्हें बीच में आना नहीं चाहिए। तब अमाने चोई को किस करके कहता है, लो मैंने भी तुम्हें किस कर लिया, तो क्या हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं? नहीं ना। तुम जब मीका को किस कर रहे थे तो मीका थोड़ी अनकंफर्टेबल लग रही थी, जिसका मतलब है कि तुम दोनों किससे आगे बढ़े ही नहीं हो, इसलिए मेरा स्कोप अभी है। अगले दिन अमाने ऑफ़िस में जाकर मीका को अपने साथ लंच पे चलने को कहता है। तब मीका चोई की ओर देखती है, जिससे अमाने समझ जाता है कि वो चोई से परमिशन लेना चाहती है, इसलिए वो डायरेक्ट चोई के पास जाकर कहता है कि मैं ग्रैंडपा से परमिशन लेकर आया हूँ, इसलिए मुझे तुम्हारी परमिशन की कोई ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी मेरे पास पैसा, रुतबा, इज़्ज़त सब कुछ तुम्हारे मुकाबले ज़्यादा है। तुम काम में हमेशा बिज़ी रहते हो। तुमने एक मीटिंग अटेंड की और दूसरी मीटिंग अटेंड करने जाना भी है। तुम्हारे पास मीका के लिए वक्त भी नहीं है, इसलिए मीका को मुझे सौंप दो, मैं उसे तुमसे ज़्यादा खुश रखूँगा। इसके बाद मीका को अमाने लेकर बाहर जाता है, जहाँ वो उस पे फुल ऑन लैंड मारता है और कहता है कि जब मुझे तुम्हारी साथी के बारे में पता चला था तो तुम सोच भी नहीं सकती मेरा क्या हाल हुआ था। प्लीज़ मीका मेरे प्यार में पड़ जाओ और मुझे संभाल लो। रात में जब मीका घर आती है तो चोई को परेशान देखती है। वो उसे समझाती है कि तुम्हें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हारे आगे अमाने कुछ नहीं है। तब मीका को चोई किस कर लेता है और फिर उसके नेक पे भी किस करता है। वो आगे बढ़ना चाहता है, मगर मीका कहती है कि मैं अभी इमोशनली रेडी नहीं हूँ, तो वो वहीं पे रुक कर उससे माफ़ी माँगता है। अगले दिन अमाने फिर से मुँह उठाकर ऑफ़िस पहुँच जाता है। तब चोई उसे साथ में स्नैक खाने के लिए चलने को कहता है, जिसके बाद अमाने तो अपने पैसे और पावर की फिर से गुणगान शुरू कर देता है। तब चोई कहता है कि इसमें कोई शक नहीं कि तुम्हारे पास क्यूट सा face, bank balance, power, position सब है, तुम तो पियानो भी काफ़ी अच्छा बजा लेते हो। फिर वो एक नाइफ सीधा अमाने के फिंगर के बगल में रखकर कहता है कि तुम्हारे पास बचने के लिए बहुत कुछ है और मेरे पास सिर्फ़ मीका ही है। वो अमाने को डराने की कोशिश करता है। तब अमाने मीका के पास जाता है और कहता है कि तुम प्यार मोहब्बत के खेल में अभी नहीं हो और चोई एक पहुँचा हुआ खिलाड़ी है। तुम्हें नहीं लगता कि वो तुम्हें अपने प्यार की जाल में फंसा रहा है। तुम एक बार खुद सोचो, अगर तुम्हारी फेक मैरिज चोई से ना होकर मुझसे हुई होती तो अभी तुम्हारे दिल में मेरे लिए भी फीलिंग आ रहा होता। मीका कहती है, मगर अभी तो मेरी शादी चोई से हो चुकी है और मेरे दिल में उसके लिए ही फीलिंग्स है, तो हमारा कुछ नहीं हो सकता। तभी वहाँ चोई आ जाता है और सामने से कहता है कि सुन लिया तुमने मीका का भी जवाब, अब तुम्हें बिना देरी किए यहाँ से निकल जाना चाहिए। तब अमाने कहता है कि मैं अभी तो जा रहा हूँ, पर मैं जल्द ही वापस आऊँगा और तुमसे मीका को छीन लूँगा। नेक्स्ट सीन में चोई मीका को ऑर्फनेज में लेकर जाता है, जहाँ सिंजो कंपनी हर साल बच्चों को बहुत कुछ डोनेट करती थी। यहाँ इनकी मुलाकात हरुका नाम के एक बिजनेसमैन से होती है, जो हमेशा यहाँ डोनेशन के लिए आया करता था। वो चोई को पहले से जानता भी था। वो अचानक मीका के हैंड्स में किस करता है और कहता है कि अभी तो मैं जरा जल्दी में हूँ, पर अगली बार मैं जब आपसे मिलूँगा तो आपको चोई के पुराने दिनों के बारे में ज़रूर बताऊँगा। आगे चोई मीको को ब्लश करते हुए नोटिस करता है तो कहता है कि सुनो, तुम सिर्फ़ मुझसे प्यार करती हो समझी, कोई ज़रूरत नहीं है उस हरुका से ज़्यादा मेलजोल बढ़ाने की, वो सही बंदा नहीं है। मीको को यूँ चोई को जेलस फील कराते हुए देखकर बहुत मज़ा आता है। इसके बाद मीको कुछ दिनों की छुट्टी लेकर चोई के साथ वेकेशन पे जाती है, जहाँ दोनों साथ में खूब सारा टाइम स्पेंड करते हैं, जिससे ये दोनों काफ़ी क्लोज आ जाते हैं और एक रात मीको चोई को अपने बेहद करीब आने की इजाज़त दे देती है। फिर वेकेशन से लौटने के बाद जब दोनों ऑफ़िस जाते हैं तो ऑफ़िस में दिन भर मीका चोई को लस्टफुल निगाहों से देखती रहती है और रात में चोई घर आकर पूरे दिन का हिसाब करता है। वो डोमिनेंटली मिको को किस करता है और थोड़ा वायलेंट होने की कोशिश करता है, मगर फिर वो खुद को रोक लेता है और कहता है कि अभी अभी तुमने मुझे खुद के करीब आने की इजाज़त दी है, मैं इतनी जल्दी तुम्हारे साथ वायलेंट नहीं हो सकता, वरना मैं करना तो बहुत कुछ चाहता हूँ। अगले दिन मिको अपनी फ्रेंड से मिलने जाती है तो उसे पता चलता है कि उसकी एक फ्रेंड को उसके बॉयफ्रेंड ने चीट कर दिया है, जिससे उसकी हालत इतनी खराब हो गई थी कि वो अब ज़िंदा भी नहीं रहना चाहती। इसलिए मिको को भी थोड़ी इनसिक्योरिटी होती है कि अगर चोई ने मुझे चीट कर लिया तो क्या होगा। जब वो ऑफ़िस जाती है तो देखती है कि चोई लड़कियों से घिरा हुआ है और वो चोई से फ्लर्ट भी कर रही थी, मगर चोई उन्हें बता देता है कि मैं हैप्पीली मैरिड मैन हूँ, इसलिए मुझसे फ्लर्ट करके कोई फ़ायदा नहीं होगा। फिर चोई की नज़र मीका पे पड़ती है और वो समझ जाता है कि ज़रूर मीका के छोटू से दिमाग में ओवर थिंकिंग का घड़ा दौड़ रहा है, इसलिए वो उसे अकेले में एश्योर करता है कि मैं सिर्फ़ तुम्हारा ही था और तुम्हारा ही रहूँगा। फिर वो उसे किस भी करता है। आगे मिस रैन नाम की एक मॉडल की एंट्री होती है, जिसे देखकर चोई के मुँह से निकलता है मिस यूरी आप। फिर वो खुद को संभालता है और काम की बातों पे ध्यान देता है। दरअसल मिस रान संजो कंपनी की एक एड में शूटिंग के पर्पज से आई थी। इसके बाद हमें एक चौंकाने वाला सच पता चलता है कि मिस रान मिस यूरी की सिस्टर है, जो कि दिखने में बिल्कुल उसी की तरह लगती है। इसके बाद सीन पास्ट में शिफ्ट होती है। चोई जब छोटा था तो अपने पेरेंट के साथ रहता था। उसके डैड एक शराबी थे जो काम धाम कुछ करते नहीं थे और उल्टा शराब पीकर चोई और उसकी मॉम को मारते पीटते थे, जिससे तंग आकर उसकी मॉम घर छोड़कर भाग गई थी और उसके बाद डैड भी कहीं चले गए। तब चोई को ऑर्फनेज में लाया गया क्योंकि वो मैनर था।
इसलिए वो अकेला सरवाइव नहीं कर सकता था। फिर ऑर्फनेज में उसकी मुलाकात हरूका और यूरी से हुई। इन्होंने चोई को अपने छोटे भाई की तरह अपना लिया। सब कुछ ठीक चल रहा था, पर फिर इनके ऑर्फनेज को संजो अंपायर ने एक्वायर कर लिया और यहाँ संजो फैमिली का एक रिलेटिव डायरेक्टर बनकर आया। उसकी एज काफी ज्यादा थी, मगर नियत बहुत खराब। वो छोटे छोटे बच्चों को गलत तरीके से छूता था। एक रात तो वो चोई के कमरे में आकर उसे गलत तरीके से टच करने लगता है। तभी वहाँ यूरी आती है और डायरेक्टर को मार पीट के वहाँ से ले जाती है। फिर वो कहती है कि मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम्हें जो करना है मेरे साथ कर लो, मगर उन मासूम बच्चों को छोड़ दो। जिसके बाद डायरेक्टर यूरी को फिजिकल यूज करता है। कुछ दिनों के बाद हारुका 18 साल का हो जाता है, इसलिए उसे ऑर्फनेज से जाना पड़ता है। वो एक फैक्ट्री में काम करके अपना गुजारा करने लगता है। जाने से पहले वो चोई से कहकर गया था कि यूरी का ध्यान रखना, मगर इसमें वो नाकामयाब रहता है। दरअसल डायरेक्टर की वजह से यूरी प्रेग्नेंट हो जाती है। जब इसका पता डायरेक्टर की वाइफ को चलता है तो वो यूरी को ही ब्लेम करती है कि तुमने ही मेरे पति को सेड्यूस किया होगा, तुम्हारे ही चाल चलन ठीक नहीं है। और इसके बाद डायरेक्टर एक बच्ची का शोषण कर लेता है, जिससे यूरी को बहुत गुस्सा आता है। इसीलिए वो एक नाइफ लेकर डायरेक्टर को कन्फ्रंट करती है। डायरेक्टर का कहना था कि अब मेरा मन तुमसे भर गया है, इसलिए मुझे दूसरा शिकार चाहिए। तभी वहाँ चोई आ जाता है। उसके सामने ही डायरेक्टर कहता है कि मैं संजो फैमिली से बिलोंग करता हूँ, जिसका कानून भी कुछ नहीं बिगाड़ सकती। यूरी को ये बात तो सच लगती है, इसलिए वो अपने ऑर्फनेज के मासूम बच्चों को ट्रॉमा से बचाने के लिए डायरेक्टर को पकड़कर छत से कूद जाती है, जिससे डायरेक्टर और यूरी दोनों की मौत हो जाती है। इस केस को सेंजो फैमिली एक एक्सीडेंट मानकर क्लोज कर देते हैं, जिससे हरूका और चोई के मन में सेंजो फैमिली के लिए नफरत भर जाती है। हरूका फैक्ट्री में काम करने के साथ साथ गुंडों के साथ भी दोस्ती बढ़ा लेता है और उसे पता चलता है कि सेंजो फैमिली में मीका नाम की इकलौती प्रिंसेस है, जिससे सभी बहुत प्यार करते हैं। इसके बाद हरूका चोई के पास आता है और कहता है कि हमें सेंजो फैमिली की प्रिंसेस को जान से मारना होगा, मगर अभी नहीं बल्कि सही वक्त आने पे, ताकि पूरी सेंजो फैमिली हिल जाए। वो इस सदमे से कभी उबर ही नहीं पाए, पर तब तक तुम्हें सेंजो फैमिली में घुल मिल कर रहना होगा। इसके लिए हरूका अपने गुंडे दोस्तों को यूज करके मीका को अगवा करके झूठा नाटक रचता है, जिसके बाद मीको का सेवियर बनकर चोई एंट्री लेता है और गुंडों को मार भगाता है। जिसके बाद चोई से खुश होकर ग्रैंडपा उसे मीको का बॉडीगार्ड बना देते हैं, जिसके बाद चोई हर वक्त साए की तरह साथ रहकर मीका की हिफाजत करता है ताकि सही वक्त आने पे वो उसे मार सके, और वो सही वक्त शायद अब आ चुका था, इसलिए हरूका और मिस रैन चोई के पास आए थे। मगर दिक्कत अब ये हो गई थी कि मीका से चोई को प्यार हो गया था जब मीका सो रही होती है तो वो उसका गला दबाकर मारने की कोशिश भी करता है, पर उसे मीका के साथ बिताए हुए प्यार भरे लम्हे याद आ जाते हैं और वो रोने लगता है, क्योंकि अब ना तो वो मीका को जान से मार सकता है और ना ही यूरी का बदला भूल सकता है। इसलिए वो हरूका के पास जाता है और कहता है कि मैं तुम लोगों को धोखा नहीं दे सकता, मगर मैं मीका को भी नहीं मार सकता, इसलिए अच्छा यही होगा कि मैं खुद को ही खत्म कर लूं। वो एक नाइफ से अपना गला काटने लगता है, मगर हारुका उसे पकड़ लेता है और कहता है कि मेरा बदला तुम्हारा मोहताज नहीं है, अगर तुम मर भी गए तो मैं अपना मकसद नहीं भूलूंगा, इसलिए अच्छा यही होगा कि ये लो मेरा गन और शूट करके मुझे ही मार डालो। मगर चोई पे हरुका का एहसान था, वो बड़े भाई की तरह था, इसलिए चोई उसे भी नहीं मार पाता। फिर वो हरुका और मिस रैन के साथ मिस्टर सैंजो के ऑफिस में जाता है, जहाँ मीका भी थी। यहाँ ये लोग सारी बातें क्लियर कर देते हैं और हरुका गन पॉइंट करके मीका को मारने ही वाला होता है। तभी ग्रैंडपा कहते हैं कि जो हुआ उसमें हमारी कोई गलती नहीं थी, हमें तो इस घटना के बारे में पता भी नहीं था, और अगर तुम्हें किसी को सजा देना है तो मुझे मारकर अपना बदला पूरा कर लो, मगर मेरी प्यारी मीका को छोड़ दो, उसकी तो जरा सी भी गलती नहीं थी। इस पे हरुका कहता है कि हाँ, आप लोग की कोई गलती नहीं है, ठीक वैसे ही जैसे ऑर्फनेज में रहने वाले बच्चों की कोई गलती नहीं थी और ना ही यूरी और चोई की कोई गलती थी, पर फिर भी हमने किसी और का किया हुआ भुगता ना, इसलिए अब भुगतने की बारी आप लोगों की है। ये कहकर हरुका मीका पे गन चला देता है, लेकिन उसे बचाने के लिए हमेशा की तरह चोई बीच में आ जाता है। उसके हाथ पे गोली लग जाती है, जिससे हरुका को और गुस्सा आ जाता है। वो चोई पे एक और गोली चलाता है। इसके बाद सीन छह महीने बाद शिफ्ट होती है, जहां हम देखते हैं कि मीका की शादी अमाने से हो चुकी थी, क्योंकि उस घटना के बाद ग्रैंडपा ने मीका और चोई का डिवोर्स करवा दिया था। उन्होंने चोई का अच्छे से इलाज भी करवाया था, मगर उस घटना के बाद चोई ने मीका की ओर देखना भी बंद कर दिया, क्योंकि उसे शर्मिंदगी महसूस हो रही थी कि मैंने मीका को जान से मारने की कोशिश की, जबकि वो मुझसे इतना ज्यादा प्यार करती थी। इसलिए ठीक होने के बाद वो अचानक गायब हो जाता है। मीका उसे ढूंढने की बहुत कोशिश भी करती है, पर कुछ पता नहीं चलता। वहीं दूसरी ओर अमाने मीका से शादी करके बहुत खुश था। छह महीने हो चुके थे, मगर अभी तक मीका ने उसे अपने क्लोज आने नहीं दिया था, जिससे उसे समझ आ जाता है कि मीका ने मुझसे शादी सिर्फ ग्रैंडपा का दिल रखने के लिए किया है, वो मुझसे जरा सा भी प्यार नहीं करती। कुछ वक्त के बाद मीका को चोई का पता चल जाता है। चोई बीच के किनारे एक ऑर्फनेज में रह रहा था।
वहाँ के बच्चे उसे बेहद प्यार करते थे, मगर चोई मीका को देखकर उसे पहचानने से इनकार कर देता है। मगर मीका उसका पीछा नहीं छोड़ती, वो उसे अपने साथ बिताए हुए अच्छे लम्हों की याद दिलाती है। चोई उससे माफ़ी माँगता है और कहता है, मैंने जो किया उसके बाद मैं तुमसे नजरें भी नहीं मिला पा रहा हूँ, मेरा एक हाथ भी डैमेज हो चुका है, मैं तुम्हारी हिफाजत भी नहीं कर पाऊँगा, इसलिए मुझे भूल जाओ। तब मीका कहती है कि इतने साल तक तुमने मेरी हिफाजत की थी, अब मेरी बारी है, अब मैं तुम्हारी हिफाजत करूँगी। अपने बीते हुए कल को याद करके दोनों इमोशनल हो जाते हैं और रोते हुए एक दूसरे को किस करते हैं। इसके बाद ये फैसला करते हैं कि हम एक बार और शादी करेंगे और इस बार बच्चे भी करेंगे ताकि हमारी खुद की एक फैमिली बन जाए और हम हमारा बीता हुआ कल भूल कर एक नई शुरुआत करें। इसी हैप्पी एंडिंग के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म होती है। तो दोस्तों, ये स्टोरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताना। वैसे दोस्तों, कुछ दिनों पहले ही मैंने कैसे मूवी की स्टोरी को एक्सप्लेन किया था, अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा है तो वॉच नेक्स्ट पर क्लिक करके उसे जरूर से देख लेना। सो वेल गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। Thanks to good bye.